यानी अपने लोगों को आप चंद्रयान पे भेज रहे हैं और हमारे लोगों को आप बहत्तर हूरों के पास भेज रहे हैं, मतलब ये कौन सा तरीका है भाई?
इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें जो कि कनाडा से सामने आ रही है,
सो राहत राव साहब एक हैं ये जिनका हो गया है,
जहां भारत का एक और दुश्मन राहत राव मारा गया। राहत राव पर एक अज्ञात हमलावर ने हमला किया और उसे आग के हवाले कर दिया।
असैसिनेशन के पीछे इंडियन खुफिया एजेंसी RAW भी इन्वॉल्व है।
राहत राव लंबे समय से खालिस्तानी आतंकियों की मदद कर रहा था, साथ ही साथ कई भारत विरोधी प्रदर्शन में भी ये शामिल था।
ये तो बहुत ही टेढ़ी खबर है और इसके अंदर किसी अज्ञात का काम है।
राहत राव पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI के लिए भी जासूसी कर रहा था।
और दूसरे हैं तरीक खियानी, ठीक है, Tariq Kayani is another guy who is actually sitting and doing all this.
और वो ऑपरेटर्स अपना काम कर रहा है, they are not worried, they are doing it the way they want it.
उसने कहा ये हमारे लिए बड़ा फ़ायदेमंद एक्सरसाइज हुआ है, इसलिए कि हमने अब पाकिस्तान को बता दिया है कि अगर हमारे खिलाफ जिधर भी एक्शन होता है।
हमें हर वक्त हम कुछ नहीं कर पाएंगे इसमें। ये जो है ना कि शायद ये तासुर है कि हम शायद कुछ कर पाएंगे, हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे।
है पाकिस्तान हो, दाऊद इब्राहिम की बात हो, यूके में निज्जर की बात हो, या फिर इस, अपना ईरान में इस्माइल हानिया की बात हो, हर जगह पे अननोन पर्सन की या अननोन मैन की बात कहाँ से आती है?
एक बंदा आया राहत राव के ऑफिस के अंदर कुछ मनी एक्सचेंज के काम के लिए। मनी एक्सचेंज इसका फ्रंट बिजनेस है। अब मनी एक्सचेंज क्यों है? क्योंकि डिफरेंट करेंसीज में जब आप ड्रग्स डील करते हो, पचास डिफरेंट करेंसीज आती हैं आपके पास, छोटे नोट्स आते हैं, and you are able to actually do across with a lot of small currency and play your game. So money exchange is the best place for that. Money exchange में एक तेईस से चौबीस साल का लड़का आता है। जैसे ही वो लड़का आता है, कुछ होता है एंड सडनली इसके ऊपर आग लगा के चले जाता है। कल एक दो images आई जहां पर ये अपनी आग बुझाने की ऐसे ऐसे करके करने की कोशिश कर रहा है, लिटरली कपड़े उतरे हुए हैं, चारों तरफ उसके आग, आग लगी हुई है। एंड जिस तरह से आग लगाई हुई है, that is cold fire, मतलब ऐसा फ्यूल डाला है उसके ऊपर जिसकी फ्लेम्स आपको दिखनी नहीं है। So people are saying it's done, it's done, it's done, when he still screaming and shouting कि मैं अभी अभी भी जल रहा हूं। अब ये व्हाइट फ्यूल्स होते हैं, कोल्ड फ्यूल्स होते हैं, जिसके अंदर अगर आप किसी बैंक्वेट हॉल में जाएंगे खाना वाना खाने के लिए, जेल फ्यूल होता है वहां पर, या फिर आपके पास अगर जिप्पो लाइटर हो, that is also cold fuel, एकदम से आग पकड़ता है but it doesn't heat up as much. But एक बार वो पकड़ लेता है, फिर obviously the actual effects of the fire come out. तो इनिशियली आपको पता भी नहीं चलता कि आग लगी हुई है। Somebody did something like that to him and went. And this also tells you हमारी जो एक अननोन पॉलिसी है, डिस्क्याओ, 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 you know what I am talking about, right?
Now you understand why that unknown policy was brought out. आप, मैं दोबारा बोल रहा हूं, इनको जब तक इनकी लैंग्वेज के अंदर आप जवाब नहीं दोगे तब तक इनको नहीं समझ में आएगी। पाकिस्तान नीड्स टू एंड, तब आपको ये शांति मिलेगी, खत्म। And Pakistan will only understand the language that it's, it is talking to us. जहां हमारे सोल्जर्स मरते हैं, पाकिस्तान के सोल्जर्स भी मरने चाहिए, खत्म कहानी। मुझे नहीं फर्क पड़ता उसके बाद आप बॉर्डर में मारो, चाहे, चाहे उसका जूता खराब हो, जूते से फिसल के। By the way that is what happened. यहां तक मैं आपको बता दूं, जब ये लाहौर में था, पूरे जगह पे लाहौर में डेकोरेशन थी इसके नाम की। That is the way he was treated in Lahore. ठीक है जी। Pakistanis want the Kashmir and Khalistan game to go to go together.
And आप कॉन्फिडेंस चेक करें कि चीज़ें जो ख़राब हुई कनाडा में और अमेरिका में, इसके बावजूद भी operation in Pakistan is continue. और मैं इस हवाले से I am very much curious to know from the government, हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं या हमारे जो पंजाब एंड सिंध के जो आईजीज हैं, they need to tell to the people of the country that what is this going on. But unfortunately, nobody is highlighting this on much on media, which should be highlighted in, in that case. इसको हाईलाइट करना चाहिए भाई, कहाँ पे हम खड़े हुए हैं, हम कहाँ पे खड़े हुए हैं, हम क्या करने जा रहे हैं। ये जो, ये जो ट्रेंड है, ये क्या, इस ट्रेंड को क्या हम समझ रहे हैं, क्या हम उन लोगों के करीब पहुंचे हैं, हम उन लोगों के करीब नहीं पहुंचे, उन लोगों की क्या रेलिवेंस है, वो कहाँ पे मौजूद हैं। ये एक बहुत बड़ा, जिसे मैं कहता हूँ ना, एक, अ, एक, अ, एक, एक, एक सवाल है, जिस सवाल को इन माय अंडरस्टैंडिंग समझने की ज़रूरत है। बट आई विश कि हम लोग जो है वो उसको अ, कर सके, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि हमारे लोग इसको इस तरह रिस्पॉन्ड करेंगे। हमारे लोग इसको किसी और तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे, and that could be definitely tit for tat भी हो सकता है। वो टिट फॉर टैट नॉर्मली जो डीप स्टेट्स होती हैं वो और तरीके से ऑपरेट करती हैं। अम, अब, अब हमारे यहाँ यहाँ पे क्योंकि ये कश्मीर के रिलेटेड लोग हैं तो इनकी ज़ाहिर बात है एक सिग्निफिकेंस है। अ, एक वो जो इन ग्रुप था, वो इन ग्रुप जो उस वक्त में, क्योंकि अब तो there is no group which is being sponsored by Pakistan. माजी में हालात ऐसे थे, चीज़ें चल रही थी उस वक्त, ख़ित्ते का एनवायरनमेंट इस तरह था, but now obviously things have moved on.
अब चक्कर क्या है boss, remember this one thing, अगर इन लोगों को ये जो ये राहत वाहत आईएसआई वाले जो बंदे हैं, the way they have infiltrated Pakistan, इनको अपने बंदे चाहिए वहां पर। ये वही है the Khalistani ideology and the Islamic ideology, जो इस्लामिस्ट रेडिकल इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी है, they are meeting together.
in Canada. The control is being done through drugs, through gangs. And इसका जो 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 फाइनल रूट है आपको आज यूके की स्ट्रीट्स में दिख रहा है। You are able to actually see it, क्या होने वाला है इन लोगों के साथ। So I say damn good, and we will, as we go forward, I would tell you more. So they need more man power. And मैं क्यों बोलता हूं कि साहब ये सब मिले हुए हैं, मैं आपको बहुत टाइम से बोल रहा हूं that the Canadian authorities, ये कनेडियन पूरा देश ही बिक गया है। आरसीएमपी ने इसके फोन में से डिजिटल डेटा डिलीट कराया है। Digital data was deleted. Why? Digital data इसलिए डिलीट हुआ क्योंकि इसका जो कनेक्शन है जहां पर ये भारत को बीच में फंसाने वाला था, वो पूरा इसके इसके फोन के अंदर था। They made him remove everything. ठीक है। The problem was this guy was becoming, Nijjar was to becoming too big. Gurpatwant Singh Pannun का कनाडा के अंदर होल्ड कम हो रहा था, तो इसको साइड कर दिया गया। इमिग्रेशन का गेम मैंने आपको बताया, एंड ड्रग्स का गेम हमको पता ही है किस तरह के ड्रग्स एक Khalistani gangs in Canada, what kind of drugs they are running. ये जो डोनेशन करते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के लिए, this is basically to get their control. And यहां पर देखिए समीर कौशल साहब ने एक और चीज बताई है कि if Indian media is to be believed, Surrey is becoming a battleground for foreign intelligence agencies. हम हमारा ठीक, चलो मान लिया, ठीक है। एडिशनली कहते हैं, इनके सोर्स कहते हैं कि राहत राव के साथ एक लोकल प्रोविंशियल पॉलिटिशियन भी थे। लोकल प्रोविंशियल पॉलिटिशियन कौन है? सुखी धालीवाल। सो पहले निज्जर गया, अब जिसने निज्जर को उड़ाया ये गया। If I was Tariq Kayani, I would watch for my back side, क्योंकि पूरी टीम दोबारा रिप्लेस कर रहा है सुखी धालीवाल।
की एजेंसीज को देखना चाहिए कि आप लोग नंबर वन कैसे बने फिर रहे हैं भाई। आप लोगों तो कहते हैं हम नंबर वन एजेंसी हैं, जिसे हम लोग अक्सर नंबर वन भी कहते हैं। हमारे बहुत से साथी जर्नलिस्ट जो हैं, अबसार आलम साहब वगैरह, वो भी नंबर वन ही कहते हैं। तो ये नंबर वन एजेंसी कर क्या रही है? मटर छील रही है क्या?